एंटी ए यूजी सनेट यानी निमीजी नेट सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूटूब चैनल को और दबाईए बैल आइकन ताकि आप आसके हमारी आने वाली वीडियो बढ़े ही असानी से नमस्कार दोस्तो मेरा नाम रहतास निमीजी और आप सभी का सवागत है हमारे यूटूब चैनल निमीजी नेट पर दोस्तो आज हम रिसर्च के अंदर वेरियेवल्स के बारे में जानने वाले हैं अनुसंधान के चर के बारे में दोस्तो ये एक ऐसी चीज है जो रिसर्च में आगे बहुत बार यूज होगी चर और वेरियेवल्स का नाम आपको हर बार सुनना पड़ेगा बार बार तो इसके बारे में हमें अच्छे से पता होना जिरूरी है और ज्यादा दिक्कत उन दोस्तों काती है जो पहली बार ए अच्छे से और असान तरीके से समझेंगे किनों संधान के चर यानि की वेरियेवल्स क्या होते हैं तो चलिए दोस्तों अब हम शुरुआत करते हैं देखे चर क्या है चर को हम किसी भी वस्तू घटना विचार इतियादी से प्रभासित कर सकते हैं जिसकी कुछ मात्रा हो य या फिर किसी दूसरी वस्तू को प्रभावित कर सकते हैं अब देखे इसके अंदर हम असानी से समझने की कोशिस करते कि चर क्या होता है दोस्तों चर कुछ भी हो सकता है चर एक वस्तू हो सकते हैं घटना हो सकते हैं विचार हो सकते हैं कुछ भी चीज हो सकते हैं जिसका य जाता है नमक अगर किसी चीज में ज्यादा पड़ जाए कम पड़ जाए तो वो सबजी है वो भी खराब हो जाती है नियम तोड़ने से और या नियमों का पालन करने से हमारी चीजे अच्छी और बूरी हो सकती है और गाड़ी है गाड़ी को भी सही चलाने से वो सही चलेगे और गलत चलाने से वो हमारा accident कर सकती है यानि कि चर का मतलब कोई भी ऐसी वक्त वस्तु या तो किसी और चीज़ को प्रभावित करती हो या फिर वो किसी और चीज़ से खुद प्रभावित करती हो ठीक है और यहाँ पर अगर आप English में पढ़ना चाहे तो English में भी पढ़ सकत होते हैं और इसमें देखिए अब हम example के त्रीव समझने की कोशिश करते हैं कि variables क्या होते देखिए जैसे air pollution एक variable है एक चर है अब देखिए air pollution जब बढ़ेगा ज्यादा air pollution होगा तो क्या होगा disease यानि कि बीमारी बढ़ने लग जाएगी यहाँ पर 2 चर है हमारे पास एक त है ठीक है तो इसमें जो air pollution है दोस्तों इस चर्क के दबरा ये चर परभावित हो रहा है तो यहाँ पर आपको समझ में आ गया कि कौन-कौन से चर्रा है हमारे air pollution है और कौन किस से परभावित हो रहा है यह भी हमें समझ में आ गया अब देखे इसमें और भी कुछ example देखते हैं variables के जैसे student slips और effect study score यानि कि अब देखे student है वो सोएगा तो उसका जो study score है वो परभावित होगा अब देखे इसमें दो तरीके से परभावित होगा अगर student बहुत ज्यादा सोएगा ठीक है तो भी उसका जो score वो down चला जाएगा और अगर student बिल्कुल भी नहीं सोएगा दिन में मालो दो घंटे सोगता है तो भी उसका score वो effect होगा ठीक है यानि कि जो score वो इसके सोने के उपर परभावित कर रहा है यहां पर दो हमारे variable है यह हमें पता चलगे अब दूसरे जैसे global warning बढ़ने से क्या होता है हमारा temperature increase हो जाता है तो यहां पर भी दो variable होगी और अगले जैसे eating ice cream ice cream के खाने से क्या होता है fever यानि कि बुखार हो जाता है तो मेरे ख्याल से आपको समझ में आ रहा हूगा अच्छे से कि variable क्या होते है तो इस तरह की कोई भी चीज जो या तो खुद प्रभावित होती हो किसी चीज से या वो फिर किसी और को प्रभावित करते हुआ हम क्या कहते है चर कहते हैं और आगे हम इसकी बात करते हैं कि चर है उसके कितने कितने तरह के हो सकते में में जो चरों की हम बात करेंगे अब देखे सबसे पहले जो चीज आती है टाइप अफ वेरीवल्स के है इस तरह के चर पूली तरह से सवतंतर होते इन पर किसी का भी कोई प्रभाव नहीं पड़ता जैसे कि सुनामी को हम रोक नहीं सकते ठीक है दोस्तों यानि कि इस तरह के जो चर होते वो बिलकुल सवतंतर होते उसका किसी पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता जैसे कि हमने सु नामी आएगी तो आएगी सुनामी को हम नहीं रोक सकते तो यह हमारी क्या होगी दोस्तों हमारी independent variable यानि कि सवतंत्र चर ठीक है ओ अगल आता है dr. दोस्तों हमारा आसरित अगरेंच यानि कि उसे हम दवाई देकर ठीक कर सकते हैं इसके अंदर क्या होता है दोस्तों ये जो चर होता वो किसी और चीज के उपर depend होता है जैसे बुखार की हमने बात की तो बुखार किसी और के उपर depend है इसे हम control कर सकते हैं कम कर सकते हैं ज्यादा कर सकते हैं और आगे आपते दोस्तो हमारे पास मध्यवर्ति चर यानि की interviewing variable mediating इस तरह के यह देगे इस तरह के चर को हम पूर्ण रूप से देख नहीं सकते लेकिन यह है चर सतंतर चर और आसरित चर के बीच सामिल होता है अब देखिए हमने बात की थी यहाँ पर independent और independent variable की जो मध्यवर्ति चर होता इन दोनों के बीच में चर होता है जिसे हम अच्छे तरीके से नहीं देख सकते और यह है चर इन दोनों के बीच होने वाले संबंद के बारे में बताता है अब देखिए यहाँ पर एक example देखते हैं कि एक होगी ice cream होगी और फिर होगया बच्चे ने खाई तीसरा होगया बुखार हो गया और फिर वो बच्चा है school नहीं जा पाया ठीक है यहाँ पर अगर variable की बात करें तो कई तरह के variable है जैसे एक होगी ice cream होगी ठीक है और फिर बच्चे ने उसको खाया और फिर होगे बुखार और फिर effect क्या पड़ा कि वो school नहीं जा पाया अब देखिए अगर हम इन दो चीज़ की बात करें दो variable की बात करें इन दो की हम बात करें ठीक है तो इन दो के बीच में ये variable भी आ रहे हैं तो इन को हम क्या कहेंगे मध्यवर्तिचर या interviewing variable mediatyating variable कहेंग ठीक है और आगे हम देखते हैं दोस्तो moderator variable ये क्या होते हैं यह संबंदों को सुधारने का काम करता है अब यह देखिए जो संबंदों के तोर पर लेके सलते हैं कि बच्चे ने आईस क्रीम खाई और वो स्कूल नहीं जा पाया ठीक है हमें पता क्यों नहीं जा पाया क्योंकि उसको बुखार हो गया अब देखे बुखार हम चाहे तो पांच दिन में भी ठीक कर सकते हैं और अगर हम केर ना करें तो हो सकता है उसे पंदरा दिन भी लग जाए तो अगर यहाँ पे हम बच्चे को मैडिसन वगरा देंगे का काम कर रही है ठीक है और आगे आते हैं दोस्तों हमारे पास नियंत्रित चर कंट्रोल वेरिवल इस तरह के चरों को हम अपनी आविशक्ता के अनुसार नियंत्रित कर सकते हैं ठीक है दोस्तों और इसे यानि कि जो हमारे नीड है उसे कम करना है ज्यादा करना है उस होता है दोस्तों इसके अंदर कोई ऐसा अरे पास वेरीवल होता है जो जिसका एक छुपा हुआ परभाव होता है अब देखिए इसके अंदर हम क्या यही एक्जम्पल लेकर चलते हैं कि बच्चे ने आइस्क्रीम खाई उसको बुखार हो गया बच्चा स्कूल नहीं जा पाया अब देखिए हमें लग रहा है कि बच्चे ने जो आइस्क्रीम है वो खाने से उसको बुखार हो गया हमें यह पता चल रहा है लेकिन इसका एक और रिजन भी हो सकता है कि बच्चे को मच्छर खा रहे हो उसे डेंगू बु हो गया हो गंदा पानी पीने से बुखार हो गया हो और फिर स्कूल ना जा पाए हो और हमें लग रहा हो कि बच्चे ने आइस्क्रिम खाई है इसलिए वो बिमार हो गया तो इस तरह के वेरियेवल जिनका डैट है वे लेक्स प्रभाव होता है दोस्तों अगला हमारा वेरियेवल आता है लेटिन वेरियेवल के इंदर क्या उता क्या ऊता है ओह इसलिए अधर्लिए उसह ने हो सकता है गंदा पानी पी लिया हो या फिर मच्छर ने काट लिया हो ठीक है अब ये जो वेरियेवल होते हैं छोपे वेरियेवल इनको हम डिरेक्टली मेजर नहीं कर सकते हैं कि बच्चे ने कितना गंदा पानी पिया किस वज़े से बुखार होई क्या हुआ यानि कि उनको ह और observe directly रूप से नहीं कर सकते हैं उसे हम क्या कहते हैं Latin variable कहते हैं और इस में से एक बार एक से दो बार question आया दोस्तों यह आप ध्यान से देख लेना और आगे हैं दोस्तों हमारा manifest variable अब देखिए manifest variable Latin variable का थोड़ा सा उल्टा है यह variable that can be directly observe और measure यानि कि ऐसा variable जिसे हम directly observe कर सकत हैं अब यही एक्जांबल हम लेके चलते हैं कि बच्चे ने आइस क्रिम खाई उसे बुखार हो गया अब हम यह देख सकते हैं कि बच्चे ने एक आइस क्रिम खाई थी निया 10Fx ice cream खाई थी या कितनी आइस क्रिम खाई थी ठीक है यह हमें directly पता चल रहा है जिस कि इस तरह के variable जिनको हम directly देख सकते हैं, observe कर सकते हैं और measure कर सकते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं मैनिफेस्ट variable कहते हैं आगे आता है दोस्तो हमारे पास endogenous variable इसके अंदर क्या होता है दोस्तो similar to dependent variable ये dependent variable की तरह ही होते हैं they are affected by other variable variable in the system ये दोस्तो वही है कि dependent variable के तरह होते हैं आसरी तरकी तरह होते हैं जो किसी और के दवारा प्रभावित होते हैं हमारे study के अंदर दोस्तो आगे आता है हमारा dummy variable अब देखे dummy variable क्या होता है record categorical variable in series of binary variable ये दोस्तों ये जो दोनों variable है ये इको मैट्रिक्स के अंदर यूज होते हैं जो statics विग्रा होता है यानि कि जो ई-commerce के जो platform होते वहां पे ज्यादा तर ये इनको यूज किया जाता है ठीक है तो इसके अंदर चलो मैं बता देता हूं ये हमारे इतने ज्यादा नहीं आएगा ये variable आज तक मैंने नहीं देखा ये question paper में फिर भी हम जान लेते हैं ये क्या करता है दोस्तों ये जो किसी की absence यानि कि किसी की कमी को पूरा करता है अब डमी डमी से देखो हमें समझ में आ रहा है कि कि किसी चीज की डमी बनाना ठीक है कि किसी की कमी को पूरा करना यानि कि जो variable किसी चीज दूसरी चीज की कमी को पूरा करता हूँ उसे हम क्या कहते हैं dummy variable कहते हैं देखे dummy variable के वारे में मैं आपको एक example के तरू समझाता हूँ जैसे कि हम cricket खेल रहे हैं ठीक है और cricket के अंदर एक जो खिलाडी है उसको चोट लग दी ठीक है तो उस खिलाडी की जगे एक extra खिलाडी टीम में होता है वो आकि उसकी जगे लेता वो खेलता है तो उसे हम क्या कहते हैं dummy variable कहते हैं यानि कि dummy के रूपों में वो होता है और देखें दोस्तों मैंने आपको जितने वी main main variables थे वो मैंने सभी आपको करवा दिये हैं और variable अगर देखा जाए तो इसके अलावा भी बहुत से variable हो सकते हैं चोटे चोटे हर field के अंदर अलग अलग variable होते हैं लेकिन हमारे normally जो variable यूज होते हैं वो मैंने आपको करवा दिये हैं और मिरक और मुझे उमीद है कि आप सभी को variables के बारे में अच्छे से पता चल गया होगा और अगर किसी दोस्त का कोई भी किसी भी तरह का कोई सवाल जवाब है तो वो हमसे comment box की जरीए पूछ सकते हैं हम आपके सभी सवालों का जवाब देने की पूरी पूरी कोशिश करेंगे और दोस्तों अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छे लगी तो इस वीडियो को लाइक कीजिए शेर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और घंटी का बटन जरूर दवाईए ताकि आप हमारी आने वाले वीडियोज को साने से देख सके हैं थैंक्यू दो और दोस्तों